वैश्वीकरण के कारक। बच्चों, वैश्वीकरण के कारण ही आज सभी देशों के उपभोक्ताओं को काफ़ी लाभ मिल रहा है। वैश्वीकरण के कारण ही हम न केवल अपने देश में उत्पादित, बल्कि अन्य देशों के उत्पादित वस्तुओं का प्रयोग भी कर पा रहे हैं। साथ ही विभिन्न देशों के मध्य होने वाली प्रतिस्पर्धा के कारण हम अच्छी किस्म की वस्तुओं को उचित कीमत पर प्राप्त कर ले रहे हैं। यही नहीं, निर्यात व्यापार के माध्यम से हम अपने देश में उत्पादित वस्तुओं को विदेशों में बेच पा रहे हैं और उनकी अच्छी कीमत ले पा रहे हैं, जिससे हमारे देश की राष्ट्रीय आय में भी वृद्धि हुई है। इस तरह वैश्वीकरण के कारण सभी देश किसी न किसी रूप में एक दूसरे पर निर्भर हो गए हैं या एक दूसरे से अच्छे व्यापारिक संबंध बन गए हैं और वैश्वीकरण का लाभ ले रहे हैं। प्रौद्योगिकी। वैश्वीकरण की प्रक्रिया को तीव्र करने में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ICT information and communication technology के विकास ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आप जानते हैं कि आज के युग में computer network, mobile, email, e commerce, WhatsApp आदि की सुविधाएँ हमारे जीवन का प्रमुख अंग बन गई हैं। संचार उपग्रहों के विकास ने इस सूचना तंत्र को काफ़ी आसान बना दिया है। अनेकों कंपनियाँ इसी तंत्र का फ़ायदा उठाकर अपना कारोबार फैला रही हैं। उन्हें उत्पादन से संबंधित त्वरित सूचनाएँ उपलब्ध हो जाती हैं, जिनका विश्लेषण करना और उसके आधार पर निर्णय लेना काफ़ी आसान हो जाता है। उत्पादन की पूरी व्यवस्था को एक ही स्थान से नियंत्रित किया जा सकता है। बैंकों की कार्यप्रणाली में भी काफ़ी बदलाव आया है तथा आरटीजीएस के माध्यम से लेन देन करना अब काफ़ी आसान है। परिवहन के साधनों का अत्यधिक विकास होना भी वैश्वीकरण का एक प्रमुख कारण है। आज विदेशों में माल भेजने हेतु बंदरगाहों पर बड़े-बड़े कंटेनरों में वस्तुएँ पैक कर दी जाती हैं। ये कंटेनर सामान के आकार के होते हैं तथा इनके द्वारा माल का जहाज़ों पर लदान व उतारना आसान है। पिछले साठ वर्षों में माल को समुद्री मार्ग से लाना ले जाना सस्ता हो गया है।